हा थान्लिय तो क्यों तुझे पता है के सिमिली क्या होता है त्यार दिप limpah krama pra pacil जायान से पढ़ने तेरे अरे बता आना से मिलिया देता है आप माम हेलो तो आपको पता ही कि से वीली क्या होता है बहुत रहे हो धने वो मकेन नहीं से मिली क्या होता है यह नहीं पता मारू। और है Oxy Moron ? Moron ? क्या बुरहो माम! है कि इस Parlament सब्सक्राइब ऊंद मृद तो आप ने कभी सिमिली सुना है? सिमिली कया होता है? अरे यह क्या कर नहीं था? यहे जिए फोल राव। ने यह ने यह स्वाइल होता है सिमिली नी अच्छा कभी हाइपर बुले सुनना आपने हाइपर बुल मने सुनना है रेड बुल सुननों कहा हमें तो आपको पता ही कि ओनू मैटोपिया क्या होता है और परसॉनिफिकेशन तो बच्चो आपका भी कुछ ऐसा ही हाला क्या तो दिक्कत मतलो यार क्योंकि आज हम लोग करने वाले हैं Figures of Speech Figures of Speech जिसे आप लोग Literary Devices और Poetic Devices के नाम से भी जानते हैं इन Poetic Devices को आप लोगोंने अकसर अपनी nursery rhymes, अपनी poems, अपनी stories में generally English में यूज होते वे देखा होगा क्योंकि इन से एक बहुत भी beautiful सा effect हमारे आगे निकल कराता है तो पहली Poetic Devices जिसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं बच्चों वो है Simile A Simile is used to compare two objects with the help of like and as यानि कि like और as का इस्तमाल करके जो भी हम किसी दो चीजों में तुलना करते हैं उसे Simile बोलते हैं Let me give you an example अगर मैं बोलूँ He fought like a lion in the battlefield या He was as strong as a lion मैंने क्या बोला कि उसने युद के मैदान में शेर की तरहां बहादूरी दिखाई यहाँ वे शेर की तरहां लड़ा तो जब भी बेटा हम लोग बोलते हैं उसके जैसा लड़ा उसकी तरहां किया यानि कि like और as लगाकर हम दो चीजों को compare करते हैं तो वो हो जाता है हमारा Simile जैसे कि मैं बोलूँ He is as tall as a tree वे तो पेर की तरहां लंबा है हाना तो मैंने यहाँ पेर पेड़ का comparison किया किस से एक इंसान से क्यों? क्योंकि उनकी लंबाई एक जैसी थी एक समान थी लंबी थी दूसरा बच्चों हम लोग आज आते हैं metaphor पे अब metaphor की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम लोग बिल्कुल simili वाला काम ही करते हैं पर यहाँ पर direct comparison होता है यानि कि like और as हम लोग बिल्कुल भी इस्तमाल नहीं करते हैं जैसे कि अगर मैं बोलू they were cats and dogs when they were fighting वे बिल्ली और कुट्टे थे जब वो लड़ रहे थे कहने का क्या मतलब है? कि वो बिल्ली और कुट्टे की तरहां लड़ रहे थे पर अगर मैं की तरहां यूज करती तो यह हो जाता simili बट क्योंकि मैंने सीधा उन्हें बिल्ली और कुट्टे बोल दिया तो यह हो गया metaphor जैसे कि अगर मैं direct बोलू life is a roller coaster यानि कि मैंने जिंदगी को सीधा सीधा compare किया कि ऐसे जूले से एक ऐसी राइड से जो roller coaster है जिसमें चडाव भी है उतार भी है उपर भी जाता है नीचे भी आता है या फिर अगर मैं बोलू he was a lion या फिर बोलू यार तू तो share है मतलब मैंने तुम्हारा comparison किया share से पर मैंने like और as नहीं लगाया तो ये हो गया हमारा metaphor तीसरी device जिसके हम बात करेंगे बच्चो वो है personification personification में कोई भी non living thing हो ठीक है या फिर आप कहलीजिए कोई भी abstract हो कोई भी feeling हो इसको हम लोग ऐसे दर्शाते हैं जैसे कि ये human beings हो जीवित हो जैसे कि for example अगर मैं बात करूँ lightning dance across the sky यानि कि बिजली नाच रही थी पूरे आस्मान में कहने का क्या मतलब है बिजली कड़क रही थी पर मैंने उसको एक human quality दे दी dance बोल दिया dance कौन करता है कौन पात है भांगडा हम humans तो इससे लिए ये personification हो गया अगर आपने कभी सुना हो कि यार बादल रो रहे हैं क्या बादल रोते हैं नहीं पर अगर मैं बोलू clouds are crying कहने का क्या मतलब है कि बारेश हो रही है पर क्यूंकि मैंने यहाँ पर crying बोल दिया उन्हें एक human quality दे दी एक ऐसी विशेशता दे दी जो हम इनसानों की होती है तो ये क्या हो गया बच्चो personification या फिर अगर मैं बोलू कि यार flowers are begging for water कहने का क्या मतलब है कि बिचारे फूलों को पानी की सक्त जरूरत है पर क्या flowers को कभी back करते वे देखा है नहीं ना तो begging किसकी quality है humans की इसलिए हो गया personification चौथी device बेटा जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है oxymoron oxymoron नाम से तो बिलकुल moron लग रहा होगा पर वो है नहीं बहुत ही असान है जब भी हम दो opposite ideas को दो opposite phrases को या दो opposite words को एक खटे लगा देते हैं तो वो oxymoron हो जाते हैं जैसे कि मैं बोलू he was quite angry बोलते हैं न हम quite क्या होता है बिलकुल शान और angry क्या होता है बहुत ही गुस्से वाला तो quite angry दो opposite words को मैंने एक साथ प्लेस कर दिया तो ये हो गया हमारा oxymoron अगर मैं बोलू she's pretty ugly pretty क्या है खुबसूरत अगली क्या है बचसूरत तो opposite ideas को मैंने एक साथ लगा दिया इसलिए बच्चों ये हो गया oxymoron next device जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है hyperbol महले की आंटिया तो देखी ही होंगी उनका काम क्या होता है बड़ा चड़ा कर किसी बात को बता दे हाना तो यहां पर hyperbolे भी हमारा महले की आंटि ही समझ दो वो क्या करता है आपके आगे किसी भी बात को बड़ा चड़ा कर रख देता है जैसे कि अगर मैं बोलू कि आर खून की नदियां भै गई क्या कभी खून की नदि भैती है नहीं कहने का क्या मतलब है कि इतनी लड़ाई हुई होगी कि नदि में खून-खून हो गया बड़ क्यूंकि हमने इतना बड़ा चड़ा दिया तो हो गया कि यह खून की नदी बह गई अगर मैं बोलू He is as tall as a tree Ma'am यहाँ पर तो similarly use हुआ है He का comparison tree से हुआ है और as भी आया है बिल्कुल सही एक sentence में एक से ज़ादा poetic device हो सकता है यहाँ पर बच्चो hyperbole भी इस्तमाल हुआ है क्योंकि कोई पेड़ जितना लंबा हो सकता है नहीं, खली को छोड़ दो तो यहाँ पर पेड़ जितने लंबे होने को बहुती बढ़ा चड़ा कर बोला गया है इसलिए यह क्या हो जाएगा? Hyperbole नेक्स जो device है जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं बच्चों वो है onomatopia नाम से बहुती खतरनाक लग रहा होगा पर spelling याद कर लो बाखी कोई दिक्कत में लेनी है जेनरली onomatopia होता है जब भी हम किस sound को describe करते हैं जैसे कि मैं बोलू buzzing bee bee क्या कर रही है buzz ऐसे कर रही है तो ये जो buzz है जो इसका sound है बच्चों ये हो जाएगा onomatopia अगर मैं बोलू कि तुम्हें पता है ट्रक्ट इत्ती जोर की आयो और bum मार दिया तो ये bum क्या है ये अवाज है तो ये अवाज कौनसी device है onomatopia इस type की device generally आपने nursery rhymes में जरूर देखी होगी जैसे कि अगर हम बोले कि cat कैसे कर रही है meow meow तो ये meow meow क्या हो जाएगा onomatopia आप लोग भी मुझे ऐसे बहुत सारे example comment section में दोगे ठीक है और बताओगे कि आपकी favorite project device कौन सी है until then, bye bye